हाय गाइस, कैसे हो? तो गाइस आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि Vivo mobile की सेटिंग को कैसे reset करते हैं। तो गाइस अगर आप अपने मोबाइल की settings को reset करना चाहते हैं तो आप इस video को अंत तक देखते रहिए। तो गाइस इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको जाना होगा अपने मोबाइल की settings में। settings में जाने के बाद आपको नीचे जाना है और यहाँ पे ना आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिस्टम मैनेजमेंट, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे जाना है बैकअप एंड रीसेट पे। तो यहाँ पे हम ने यहाँ पे गलत ऑप्शन पे क्लिक कर दिया, तो आपको बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ना आपको नीचे तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, reset network setting, reset all setting, erase all data. पर हमें अपने मोबाइल की सेटिंग को reset करना है तो हम reset all setting पे क्लिक करेंगे। तो इस, इससे होगा कि हमारे मोबाइल की जो भी settings होंगी वो सारी की सारी बाय डिफ़ॉल्ट हो जाएंगी। मतलब यहाँ पे देख सकते हैं हमारी जो भी हमने अपने मोबाइल की जो settings करके रखी थी वो सारी की सारी मतलब डिफ़ॉल्ट हो जाएंगी, जो कि मतलब जैसे मोबाइल हम जब ख़रीदते हैं तो जैसी settings होती हैं कंपनी से आती हैं वैसी settings हो जाएंगी। तो गाइस हम हमने जो कुछ भी सेटिंग में चेंजेस करके रखा था, जैसे कि लॉक लगा के रखा था या और भी आपने जो कुछ भी करके रखा था, वो सारी की सारी डिफ़ॉल्ट हो जाएंगी settings. तो अगर आप करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, reset all settings पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ना आपको अपना लॉक डाल देना है, स्क्रीन लॉक। तो यहाँ पे हम डालेंगे लॉक। उसके बाद यहाँ पे आपको reset पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपकी जो सेटिंग है वो reset हो जाएगी। तो इस यहाँ पे देख सकते हैं रीसेटिंग चल रही है। तो गाइस आपको यहाँ पे कुछ देर यहाँ पे वेट करना है। उसके बाद आपका जो मोबाइल है वो स्विच ऑफ हो जाएगा। उसके बाद ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट होके ऑन हो जाएगा। तो गाइस आपको थोड़ा वेट करना है, उसके बाद आपका जो मोबाइल है ऑन हो जाएगा। तो गाइस देख सकते हैं मेरा जो फ़ोन है ऑन हो रहा है। तो गाइस अब इसके बाद ना हमारे मोबाइल की जो भी settings हमने करके रखी थी वो सारी की सारी डिफ़ॉल्ट हो जाएंगी, सारी की सारी settings reset हो जाएंगी पहले की तरह। तो गाइस देख सकते हैं मेरा जो फ़ोन है ऑन हो चुका है। तो गाइस देख सकते हैं मेरा मेरा जो फ़ोन है और उसका जो लॉक है वो भी हट चुका है। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे मेरे मोबाइल का जो लॉक लगा था वो भी हट चुका है और यहाँ पे ना थीम फीम जो भी लगा के रखी थी वो भी हट चुकी है और settings हमारी जो है पूरी reset हो चुकी है। जो भी आपने लॉक लगा के रखा था तो गाइस देख सकते हैं फिंगरप्रिंट सब कुछ हट चुका है। तो गाइस ऐसे आप अपने मोबाइल की settings को reset कर सकते हैं। तो गाइस I hope आपको ये video ज़रूर पसंद आया होगा। अगर गाइस अगर आपको video पसंद आया तो आप इस video को like करें और गाइस अगर आप हमारे इस channel पे ना पहली बार आए हुए हैं तो आप हमारे channel को ज़रूर subscribe करें।